दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आइए इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं आपके inclusive education का सेकंड चैप्टर, दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का सेकंड सेमेस्टर, lucknow university का भी सेकंड सेमेस्टर है और Bu Jhansi के सेकेंड ईयर में एक सब्जेक्ट है inclusive education, समावेशी शिक्षा। तो ये बुक से हम पढ़ाई कर रहे थे, तो इसका सेकंड चैप्टर है दोस्तों inclusive education का, जिसमें हमें देखना है कि बाधिता, असमर्थता और अपंगता, the relationship between impairment, disabilities and handicap. ठीक है, यहाँ पे असमर्थता को कहीं कहीं यहाँ पे बाधिता, विकलांगता कहते हैं। तो हम किसकी बात कर रहे हैं दोस्तों? Inclusive education का पहले यूनिट के ही अंतर्गत आता है। इन तीनों के बीच में कभी डिफरेंस पूछ लेता है। एक छोटा सा कॉमन सा साधारण सा इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है। इन तीनों से आप क्या समझते हैं, इनकी परिभाषा या फिर इनका अर्थ पूछता है, और इन तीनों में अंतर का काफ़ी कॉमन है सवाल पूछे जाने वाला। तो चलिए शुरू करते हैं आपके inclusive education समावेशी शिक्षा का दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक। इसके पहले वाले वीडियो में हमने देखा था कि समावेशी शिक्षा की अर्थ, परिभाषा, उसकी विशेषताएं, उसका उद्देश्य, उसका महत्व, सारी चीज़ें क्या होती है वो हमने देखा था। तो अब आइए इसमें देखते हैं कि the relationship between impairment, जैसे Impairment का मतलब समझ रहे हैं आप, पेयरमेंट का ऑपोजिट, डिसेबिलिटीज, डिसेबिलिटीज का मतलब एबिलिटीज के ऑपोजिट, और दूसरा दोस्तों हैंडीकैप। अब आइए ज़रा वन बाय वन इसको समझते हैं। देखिए, असमर्थता यानी कि इसको विकलांगता भी कहते हैं, डिसेबिलिटीज़ कहते हैं, मतलब किसी बालक की Disability होना, उस काम को ना कर पाना। हम किसकी स्टडी कर रहे हैं? हम स्टडी कर रहे हैं स्पेशल चाइल्ड की। स्पेशल चाइल्ड विशेष बालक किसे कहते हैं? जैसे जो साधारण बालक के विपरीत उसके पढ़ाई में, उसके अध्ययन में, उसके जीवन शैली में कोई विशेष सहायता की ज़रूरत होती है तो उसे हम विशेष बालक या विशेष विद्यार्थी कहते हैं। तो इसी विशेष विद्यार्थी में एक कॉमन टॉपिक आता है डिसेबिलिटीज़, जिसे असमर्थता या विकलांगता कहते हैं। अब एक एग्जाम्पल देख लीजिए, जैसे मान लीजिए ये बालक है, ठीक है, ये फुटबॉल नहीं खेल पाता, तो ये फुटबॉल खेलने में क्या है, असमर्थ है। ठीक वैसे ही कोई बच्चा है जिसको पढ़ नहीं पाता, पढ़ नहीं पाता या फिर वो चित्र नहीं बना पाता या फिर वो सुन नहीं पाता, तो ये क्या चीज़ है, वो उस कार्य में असमर्थ है। तो ये उसकी विशेषता, ये उसकी क्वालिटी असमर्थता कहलाएगी, विकलांगता कहलाएगी, डिसेबिलिटीज़ कहलाएगी। ये कई तरीके के होते हैं। पहले ज़रा इसको देखिए, असमर्थता से अभिप्राय किसी व्यक्ति द्वारा सामान्य व्यक्ति की तरह क्रिया न कर पाना है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, जैसे मान लीजिए किसी बच्चे का हाथ नहीं है, तो हाथ नहीं है ये उसकी एक अंग ना होना, ये कोई दूसरा पार्ट है, लेकिन हाथ है फिर भी वो ठीक से काम नहीं कर पाता, ठीक है, वो उतना स्ट्रांग नहीं है, या फिर किसी बच्चे शारीरिक रूप से तो सही है लेकिन उस तरीके से सोच नहीं पाता, जल्दी चीज़ों को समझ नहीं पाता। तो असमर्थता का मतलब दोस्तों कि चीज़ें सही सलामत होने के बावजूद भी वो चीज़ें ना कर पाना, ठीक है, असमर्थता कहलाती है।
असमर्थता का संबंध हम अभाव से लगा सकते हैं। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं, यदि किसी व्यक्ति में दैहिक या मानसिक क्षतिग्रस्त के कारण उनकी दिनचर्या की क्रियाओं में बाधा उत्पन्न होती है, जैसे चोट लग गई हाथ में या फिर पैर में चोट लग गई या पैर में कोई बीमारी है, उस कारण वो उस कार्य को करने में, चलने में, दौड़ने में, खेलने में असमर्थ है। पैर कटा नहीं है, पैर अलग नहीं हुआ है शरीर से, असमर्थ है। पैरालाइज एक बीमारी होती है, पोलियो एक बीमारी होती है, ये हमें असमर्थ बना देती है। ठीक है, यह भी आंशिक या पूर्ण रूप से हो सकती है। जैसे आंशिक रूप से बाधित बालक संपूर्ण श्रवण बाधित बच्चों की अपेक्षा सुनने की क्रिया में अधिक सक्षम होते हैं। जैसे कुछ बच्चों को कम सुनाई देता है तो ये क्या है, बाधा उत्पन्न होती है। उसी प्रकार हाथों में लकवा, मैंने जो पैरालाइज की बात कही, से ग्रसित व्यक्ति पैरों में लकवा से ग्रसित व्यक्ति की अपेक्षा चलने फिरने में अधिक सक्षम होते हैं। मान लीजिए किसी हाथ में पैरालाइज है तो वो पैर में होने वाले पैरालाइज से, पैर में लकवा से वो बेहतर चल पाएगा। तो ये असमर्थता का मतलब दोस्तों शरीर का अंग है लेकिन वो पूरी तरह से काम नहीं कर पा रहा है, आंशिक रूप से कार्य कर रहा है या कभी-कभी बिल्कुल काम नहीं कर रहा है, किसी बीमारी के कारण, जन्म के कारण या जन्म के बाद किसी घटना के कारण। तो इसको असमर्थता, डिसेबिलिटीज़ कहते हैं। जब दोनों चीज़ों को पढ़ेंगे ना, तीनों को एक साथ पढ़ेंगे तो अंतर समझ में आ जाएगा। असमर्थता या विकलांगता दो प्रकार की होती है, शारीरिक और मानसिक। शारीरिक का मतलब दोस्तों जैसे दृष्टि, कोई बच्चा आंशिक रूप से देख पाता है, कम देख पाता है, नहीं देख पाता है, दूर का देख पाता है, नज़दीक का नहीं देख पाता है, ये क्या है भाई, विजुअल डिसेबिलिटीज़ हो गई, ये दृश्य विकलांगता हो गई। वाणी, स्पीच, बोलने में कोई लड़खड़ा के बोलता है, कोई हकला के बोलता है, कोई, तो ये क्या हो गई भाई, स्पीच डिसेबिलिटीज़। श्रवण, कम सुनने वालों को श्रवण, हियरिंग डिसेबिलिटीज़। शारीरिक बाधा मतलब उठने में, चलने में ना, लड़खड़ा के चलने में, इस तरीके की डिसेबिलिटीज़ शारीरिक बाधा हो गई। ठीक है, अब आपको कहोगे सर ये तो सारा विकलांगता हो गई, सारा डिसेबिलिटीज़ ही हो गई, तो और क्या चीज़ होती है। जो दूसरा हमारा पॉइंट है दोस्तों वो है मेरे मानसिक विकलांग, मेंटल डिसेबिलिटीज़ देख लेते हैं। अधिगम असमर्थ मंद बुद्धि, मेंटली तौर पे दिखने में तो सही है बट उसको समझ लेट आता है, ठीक है, वो रिप्लाई सही से नहीं कर पाता, जल्दी समझ नहीं पाता, इतना एक्टिव नहीं रहता। तो ये क्या भाई, अधिगम असमर्थ, मंद बुद्धि, दिमाग थोड़ा सा कम, तो ये क्या है, स्पेशल मतलब विशेष बालक होने की प्रकृति है जिसमें ये प्रकार है। तो अभी तक आपने क्या देखा कि जो डिसेबिलिटीज़ है दोस्तों, डिसेबिलिटीज़ मतलब किसी कार्य को प्रॉपर तरीके से ना कर पाना। दो टाइप्स आपने देखे, दो टाइप्स में कौन कौन सा था, पहला भाई फिजिकल, दूसरा मेंटल, शारीरिक और मानसिक। मानस शारीरिक में आप देखेंगे कई प्रकार थे, शारीरिक में कौन कौन से थे भाई, दृष्टि संबंधित मतलब देखना, सुनना, बोलना और शारीरिक संबंधित। इसके अलावा मेंटल में आपने देखा असमर्थ अधिगम, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ और मंद बुद्धि मतलब मेंटली रिटार्डेड। ठीक है, तो ये दो प्रकार हो गए। अब आइए इसको थोड़ा सा सेम उसी चीज़ को एक्सप्लेन किया गया, कोई दिक्कत नहीं। अब हम बात कर लेते हैं बाधिता है, Impairment. Impairment का मतलब होता है किसी अंग का क्षतिग्रस्त हो जाना, किसी अंग, जैसे मान लीजिए हाथ कट जाना, पैर कट जाना, कान के पर्दे में सुराग हो जाना या छेद हो जाना, आँख में चोट लग जाना, आँख ही नहीं रहना। तो इस तरीके की जब कंडीशंस होगी तो वो क्या कहलाती है दोस्तों, Impairment कहलाती है। और जोड़ा समझ लीजिए, पेयरमेंट का मतलब युग्म, Impairment, तो इससे मतलब वो चीज़ की हानि या हास। बाधिता का अर्थ इंद्रिय इंद्रिय अंगों का हास या हानि होना, हानि हो जाना, ठीक है। हम यह शरीर संरचना संबंधी हास या कमी जो जन्म के समय या जन्म के बाद भी उत्पन्न हो सकती है। बाधिता शरीर के अंग को समान क्रियाओं को प्रभावित करती है, जैसे कान के पर्दे में छेद होने के कारण बालक को न सुनने की समस्या। जैसे बालक नहीं सुन पा रहा है, नॉर्मली है, तो वो उसकी डिसेबिलिटीज़ हो गई, लेकिन कान में छेद होने के कारण नहीं सुन पा रहा है तो वो उसकी बाधिता हो जाएगी, ठीक है। पोलियो ग्रसित बालक को गत्यात्मक क्रिया में चलने उलने में दिक्कत होती है। इस प्रकार आंखों की रेटिना, मतलब कोई बच्चा को नहीं दिख रहा है या कम दिख रहा है तो वो असम, लेकिन रेटिना में प्रॉब्लम होने के कारण दोस्तों, रेटिना खराब होने के कारण अगर वो देखने में समस्या उत्पन्न होती है तो वो क्या कहलाएगा, Impairment कहलाएगा, बाधिता कहलाएगा। समझ में आ रहा है? जब कोई अंग या कोई any part of your body जो अफेक्टेड हो दोस्तों, जो कि क्या हो, खराब हो या फिर जो ठीक से काम नहीं कर, उसमें कोई डिफि कोई कोई डिफ़ॉल्ट हो, तब जाके क्या होता है, वो यहाँ पे कहलाता है कॉन्सेप्ट Impairment का कॉन्सेप्ट कहलाता है, ठीक है। अब इसमें अस्थाई बाधिता, आंशिक बाधिता, अस्थाई। अस्थाई बाधिता परमानेंट Impairment का मतलब जिसको कभी ठीक किया ही नहीं जा सकता, ठीक है, तो उसको परमानेंट Impairment कहते हैं, ठीक है। आंशिक बाधिता मतलब कुछ ऐसी प्रॉब्लम है जैसे आँख की रेटिना की बात की गई तो उसको मेडिकली तौर पे आप उसको ठीक कर सकते हैं, तो वो हो गई आंशिक बाधिता। अस्थाई बाधिता का मतलब जो थोड़े दिनों के लिए, जो थोड़ी देर के लिए हो, थोड़ी देर के लिए ऐसी प्रॉब्लम हो, जैसे मान लीजिए किसी का ऑपरेशन हुआ, वो नहीं देख पाएगा, बिल्कुल नहीं देख पाएगा, तो वो हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट में जब थोड़ी देर के लिए टेम्परेरी Impairment होगा तो वो क्या आ जाएगा, टेम्परेरी Impairment कहलाएगा, ठीक है। और आंशिक बाधिता मतलब तो उससे लंबे अवधि के लिए जिसको मेडिकली या किसी तरीके से समय के साथ ठीक किया जा सकता है। अस्थाई बाधिता मतलब जिसे कभी ठीक नहीं किया जा सकता, जैसे मान लीजिए किसी का पैर कट गया तो उसे आप कभी ठीक नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये हो गए इसके तीन प्रकार। अब आइए बात करते हैं अपंगता। दोस्तों अपंगता इन दोनों से अलग नहीं है। अपंगता एक जनरल टर्म है जिसको हम एक, एक विशेषता के तौर पर देखते हैं। जैसे मान लीजिए मैं कह दूं कि एक बच्चा है जो सुन नहीं सकता, तो ना सुनना उसकी क्या होगी, डिसेबिलिटीज़ हो गई, असमर्थता या विकलांगता हो गई। कान के पर्दे में छेद होने के कारण वो नहीं सुन पा रहा, तो वो उसकी क्या हो गई, Impairment हो गई, बाधिता हो गई। और ये पूरा जो कंडीशन होगा वो उसको सुनने में अपंग बना देगा। समझ में आई मैं क्या करूँ, वो बच्चा सुनने में अपंग है, उस उस क्रिया को करने में अपंग है, ठीक है। अब आइए, यह बाधिता से संबंधित है जो सामाजिक एवं मनोवैज्ञानिक रूप से व्यक्ति के व्यवहारिक लक्षणों को सीमांकित करती है। जैसे श्रवण बाधित व्यक्ति को सुनने में अपंग बनाती है। कोई श्रवण बाधित है तो वो सुनने में अपंग है, ठीक है। दृष्टि बाधित है तो देखने में अपंग है। अस्थि बाधित मतलब हड्डियों में प्रॉब्लम है तो वो गत्यात्मक मोशन की काम करने में अपंगता पैदा करती है। तो अपंगता कोई अलग वर्ड नहीं है, इन्हीं का पार्ट है जो किसी कार्य को करने में अपंगता दर्शाती है, ठीक है। अब इसे मान लीजिए कोई बालक चलने में अपंग हो सकता है लेकिन पढ़ने में वो अच्छा हो सकता है। कोई बच्चा देखने में अपंग हो सकता है लेकिन म्यूजिक में अच्छा हो सकता है, गा अच्छा सकता है। तो अपंगता किसी स्पेसिफिक कार्य को दर्शाती है। समझ में आ गई बात? ये क्या है भाई, एक मनोवैज्ञानिक या एक सामाजिक रूप से व्यवहार को व्यक्त करने की दशा बताती है, व्यवहार के बारे में बताती है। गॉट it? बस इतना ही लिखना है, इतना ही समझना है, इतना ही टॉपिक। अपंगता का अर्थ बाधित पर अवरोध द्वारा सीमा बंधन होता है जो या तो बालक पर थोप दी गई हो या बालक ने उसे स्वीकार कर लिया हो। अब यहाँ पे एक चीज़ समझिए, किसी बच्चे का दोनों पैर नहीं है, ठीक है, तो वो अपंग कब कहलाएगा? जब वो उसको स्वीकार कर लेगा, जब वो कहीं स्टेशन पर बैठ के अपने जीविका के लिए कुछ करने लगे। जब उसे अस्वीकार करते, नहीं मेरे पैर नहीं है फिर भी मैं सक्षम हूँ, मैं कमा सकता हूँ, मैं खा सकता हूँ, मैं फिर भी मैं दुनिया में बहुत सी चीज़ें अचीव कर सकता हूँ, तो वो क्या कहलाएगा दोस्तों? वो उसकी अपंगता नहीं होगी। पर्टिकुलर उस कार्य में तो अपंगता है कि वो चल नहीं पाएगा, लेकिन वास्तव में वो अपंग व्यक्ति नहीं कहलाएगा। अपंगता तब आती है जब कोई व्यक्ति स्वीकार कर ले। अभी मैं एक क्रिकेट मैच देख रहा था, सचिन के साथ एक क्रिकेटर हैं, मैं उनको सर कहूँगा, आमिर, ठीक है। आप सर्च करना गूगल पे आमिर बैटिंग विद सचिन, ठीक है, आप देखना, मैं इसके ज़्यादा आपको कुछ नहीं बताऊंगा, आप प्लीज़ इस चीज़ को देखना गूगल पे, यूट्यूब पे सर्च करके आमिर बैटिंग विद सचिन या आमिर बैटिंग बस सर्च करना, ये आपको दे, या फिर आमिर क्रिकेटर सर्च करना, ठीक है, Aamir batting with Sachin search करना। अभी मैं रिसेंटली आज ही के दिन वो मैच हो रहा था, I S P L match हो रहा था, तो मैंने आमिर को देखा, आमिर सर को देखा, वो सचिन के साथ बैटिंग कर रहे थे। और चीज़ें ऐसी थी ना, जब वो आमिर बैटिंग कर रहे थे सचिन के साथ, तो आमिर के टी शर्ट पे सचिन लिखा था और सचिन के टी शर्ट पे आमिर लिखा था। मतलब वो जो आमिर थे उनके दोनों हाथ नहीं थे, तो गले में ऐसे बैट लगा के सचिन के साथ क्रिकेट खेल रहा था। और पूरी ग्यारह लोगों की टीम, उसमें अक्षय कुमार खेले, उसमें और सुरेश रैना खेले, यूसुफ पठान खेले, इरफान पठान खेले, वो आमिर भी खेले। क्रिकेटर में एक्टर्स में अक्षय कुमार खेले, कुणाल देशमुख खेले, इस तरीके के बहुत सारे सेलिब्रिटी भी खेले। हाँ, फ्लाइंग बीस्ट भी खेले थे उसमें, गौरव तनेजा, एलविश यादव खेले, मुनव्वर फारूकी खेले, ये सब मिल के खेल रहे थे। उसी में एक सेलिब्रिटी आमिर थे, ठीक है। तो उन्होंने उस अपंगता को स्वीकार नहीं किया, ठीक। तो वो क्या है, अपंगता कब, जब आप किसी कार्य को स्वीकार कर लेते हैं। तो अपंगता टर्म क्या दर्शाता है, किसी कार्य से संबंधित दर्शाता है। पैर नहीं है तो चलने में असमर्थ है, आँख नहीं है तो देखने में अपंग है, ठीक है। तो अपंगता यहाँ पे वो दिखाती है, किसी कार्य को करने में अपंग है। गॉट it. चलिए अंतर पूछेगा, अब लास्ट में आप कंक्लूजन लिख दीजिएगा कि बाधिता, असमर्थता, विकलांगता और अपंगता तीनों दोस्तों एक दूसरे से संबंधित है, क्योंकि बाधिता से असमर्थता आती है, और असमर्थता से अपंगता आती है। तो आप चीज़ें समझ गए ना, बाधित का मतलब कौन, Impairment का मतलब कौन, जब किसी बॉडी पार्ट का हानि हो जाए, ना हो जाए। असमर्थ का मतलब चीज़ें सही है बट फिर भी सुन नहीं पा रहे। अपंगता का मतलब किसी स्पेसिफिक कार्य में या कार्य करने में अपंग है। या एक डिफरेंस देख लीजिए इन तीनों में, बाधित, विकलांगता और अपंगता में अंतर देख लीजिए, फिर इस वीडियो को समाप्त करेंगे। बहुत छोटी वीडियो थी, अच्छी वीडियो थी, एक बार देख लेंगे तो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। दृष्टि की अगर हम बात करें तो ठीक से दिखाई ना देना, क्यों? क्योंकि आंख में कुछ प्रॉब्लम है, ये बाधिता कहलाएगी, Impairment कहलाएगी। विकलांगता कब कह, Disability जब प्रतिबिंब का न बनना, और अपंगता मतलब स्पष्ट रूप से दिखाइए, देखने में अपंग है। Got it? चलिए, सुनने की कठिनाई होना, सुनने में कठिनाई है क्योंकि कान के पर्दे में कुछ प्रॉब्लम है। स्पष्ट सुनने में कठिनाई होना मतलब बिल्कुल नहीं सुन पा रहा है, कान में प्रॉब्लम है तो बाधिता हो गई, Impairment हो गई। और कान वान ठीक है बट प्रॉब्लम होती है सुनने में, तो वो क्या हो गया भाई, डिसेबिलिटीज़ हो गई। और सुनने में वो अयोग्य है तो सुनने में अपंग है, सुनने के कार्य में वो अपंग है। तो ये अपंगता इसी के कारण आएगी, बाधिता के कारण ही आएगी, ठीक है। चलिए, बोलने में कठिनाई होना, समझ रहे हैं ना, बोलने में वो कठिनाई, बोल नहीं पाता है वो लड़का, तो जब वो बोल नहीं पाता है तो कुछ प्रॉब्लम होगी गले में, तो बोल नहीं पाता है तो वो बाधिता हो गई। और स्पष्ट उच्चारण, बोलता तो है लेकिन स्पष्ट उच्चारण है तो डिसेबल है, साफ बोलने में डिसेबल है, तो यहाँ पे उसकी बोलने की, बोलने में वो अपंग है। गेट गॉट इट। अब आइए शारीरिक की बात करें, किसी अंग का पूर्ण या आंशिक रूप से न होना, और इसमें दोस्तों हरकत करने में कठिनाई होना, जैसे हरकत करने में आप हिला नहीं पा रहे हैं हाथ अपने आप को, और हाथ ही नहीं है, जब हाथ नहीं है तो Impairment हो जाएगा, हाथ होने के बाद आप उस हाथ को हिला मूवमेंट नहीं करा पा रहे हैं तो विकलांगता हो गई। और अपंगता मतलब कोई कार्य करने में, हाथ से कार्य करने में आप अपंग हैं, इस तरीके से आप लिखेंगे। चलिए बस ये थोड़े से डिफरेंस थे, ये ऐसा कोई टॉपिक नहीं है, लिखना दोस्तों अपनी मर्जी से, अपने मन से है, अपने जो समझा उसी से। दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ में आया होगा, जानकारी अच्छी लगी हो, टॉपिक समझ में आ गया होगा, छोटा सा टॉपिक था, तो कमेंट में अपनी राय प्रतिक्रिया देना ना भूलें। नहीं जुड़े हैं चैनल से तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइएगा, लाइक करिए वीडियो को, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों तक शेयर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि मेरे चैनल्स के सारे वीडियोस का अपडेट आप तक आ जाएंगे। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, अपने कॉलेज ग्रुप में शेयर करिए ताकि उनके साथ भी भला हो जाए। मिलेंगे अगली वीडियो में अन्य जानकारी के साथ, आपके inclusive education के थर्ड चैप्टर के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।